यहां पर तुम्हारा 6.4 यह तुम्हारा फाइनल रिजल्ट नहीं है यह एक रफ स्केच है फिर स्केच बना लिए तो चलो हम स्टार्ट करते हैं अब हम एक्चुल डामेंशन लेते हैं ठीक है इस पे आजो एटू बी है तुम्हारा 4.5 तो मैंने अपना स्केल लखा ऐसे हैं ना और बी है 4.5 है ना 4.5 पर हम यहां आ गई तुम्हारा अब अब अगला है तुम्हारा एटू भी तो होगे तुम्हारा 4.5 तुम्हारा बीच ए 6.4 तुम्हां पर अपना अपना रखो और 6.4 मेशर करो देखो मैंने अपना सेंटर लिया बी ठीक है और मैंने 6.4 एक रेडियस बना दिया ऐसे करके मार्क करा अब मुझे नहीं पता है कि यहां है कि यहां है यहां है लेकिन मैंने एक आग बनाती है विद्धर सेंटर आज बी चला अब यह कह रहे हैं कि एडी तुम्हारे पास 5.6 है फिर से अपना कंपस लो 5.6 है ना तो मैंने क्या करा यह 5.6 मैजर करा मैंने घिक है तो मैंने क्या कर आए ऐसे रखा यह कंपस सेंटर बी एक को लिया और एक आःग बना दिया 5.6 लेंद का ठीक है आ रहे है समझा भी आप यह जो तुम्हारा पॉइंट है यहां पर तुम्हारा कहीं पर पॉइंट B आएगा इस जगह कहीं तुम्हारा पॉइंट सी आएगा अब यह कहने एसी 7.6 है ना तो तुम एपर सेंटर रखके 7.6 मार्क करना है ना तो यह तुमने सेंटर रखा एपर 7.6 ऐसे करके मार्क कर दिया रेडियस ठीक है तो यह जो पॉइंट है ना इस पॉइंट इस सी ठीक है बाकी का तुम एरेस कर दो यह उसे यह वाला जुतना बड़ा सार के इसको एरेस कर देना है न चुटा-चुटा आख रखना चलो ठीक अब क्या करोगे इस पॉइंट भी इस पॉइंट सी अब तुम इन दोनों को जॉइंट कर दो भी ठीक है यह तुम्हारा पैनी नहीं चला चलो ठीक है यह अब यह कह रहे हैं तुम्हारा अब यह देखो यह डाइगनल है न तो इसको ऐसा करने है इसको तुम जो है डाइगनल से शो कर दो बाकि जो इसकी साइड जोंगे उनको तुम फिर्म लाइन शे शो करना ठीक अब ओगया अब हो गया बी-सी हो गया तुम्हारे बाद C to D is 4.8 उसके लिए क्या करोगे तुम फिर से 4.8 मेज़र करो C, D 4.8 है ना चलो मैंने मेज़र कर लिया 4.8 अब मैंने C पे रखा अपना ये सेंट ये आ गया एक मार्क ये वाला पोइंट है तुम्हारा D देख रहो कि हमारे उसमें कितना डिफ्रेंस आ रहा है ना जो हमने एक ट्राफ स्केज बनायता है ना अब ये CD आ गया अब इनको भी जॉइंग कर लो तुम देखो बहुत असान सा है ना इतना कोई मुश्किल नहीं है कितने सुकून से होगे है मारा बहुत अराम अराम से यह वाली एक साइस करना बच्चों है ना जो दियाव है पहले वो कर लो पॉइंट्स खुद बहुत अब सारे पॉइंट्स आ जाएंगे ठीक है क्लियर यह तुम्हारा कोडिलेटर आगे अब हम चलते हैं इसके बी पार्ट पर यहां पर यह कह रहे हैं कि यह वो तुम्हारा है फाइव सेंटिमीटर थीक है तो पहले यह बना लो फाइव सेंटिमीटर है ना तुम लोग सोचते हो मैं कैसे 20 और 25 कर जाती हूं देखो मैं इसलिए करती हूं क्योंकि यहां पर तुम्हारा एज जो है वो 0 से स्टार्ट नहीं होता है नहीं होता है ना तो इसलिए मैं कहीं से भी ऐसा रखते हूं जो 10 पर रखा तो 15 तक ले गई ठीक है 20 भी रखा तो 25 तक ले गई तुम लोग चाहो तो 0 अगर तुम्हारे एज इस प्रॉपर है तो 0 पर रख हो और 5.6 C के लिए कर लो है ना चलो बी पर सेंटर रखा 5.6 तुम्हें एक आर्क लगा दिया ठीक है यह तुम्हारा सी आएगा ठीक चलो फिर यह कह रहे हैं सी टू डी अभी बाद में देखेंगी एडी ए 4.6 है ना 84.6 है तो 4.6 के लिए मार्क लगाओ यह मैंने डी पॉइंट के लिए एक मार्क लगा दिया ठीक है फिर यह कह रहे हैं डी हो के बी डी है 5.8 तो तुम बी पर रखकर डी के लिए एक मार्क लगाओ 5.8 है ना आ रहे समझ में बी पर रखको डी है 5.8 यह तुमारा आगया पॉइंट डी आगया समझ में कैसे अराम अराम से सारे पॉइंट हमारे अब निकल के आएंगे हैं ना तो देखो ए डी को जॉइन कर दो तुम इतना बड़ा जो आर के अब उसको छोटा कर दो ठीक थोड़ा कर तुमारा फिगर चलो ए भी अब सी है तुमारा सी टुडी इस 4.8 है ना तो चलो ठीक है तो डी पर रखो सी लग कर दो 4.8 चलो आगे हमारे पास पॉइंट सी थी अब सी आगे तो सारे पॉइंट सागे है ना सब को जॉइन कर दो तुम होगे तुमारा है ना अब क्या करोगे अंदर डाइगनल्स को जॉइन कर लो ठीक है बनगे तुमारा ए बी सी डी ए कोरिलेटरल राइट चलो है ना इसका सी डी ए तुम लोग खुझ से करोगे नाव यंप संबर लिए काम्ट टू अब हम क्वेश्य नामबर टूπर आ जाते है ने को क्वेश्य नामबर टू में क्या का रहे है ये कहरे है ड्रॉ और ए लिटल ए वी सी डी इंविच बीच इनवी 7.5 AD और AC बराबर हैं 66 है ना चुलो बनाते हलके लके देखते हैं कैसे होगा यह वाला भी ए पार्ट करते हम इसका यह कह रहे हैं कि तुम्हारा BC 7.5 है ना तो ठीक है यहां पर रखा 7.5 है ना यहां गे 7.5 B to C एक स्ट्रेट लाइंग बन गे तुम्हारी चलो दिस इस पॉइंट B दिस इस सी और यह हो गया 7.5 सेंटीमीटर्स कि क्ले चलो अभी कहरें जो ए ड के बराबर चेशे संतिमीटर्स दोनों तुम्हारा यह पड़ेगा यहां क्योंकि ए भी सीडि ए तुम्हारा 6 संतिमीटर्स कैसे करोगे 6 संतिमीटर का है एकांक लगा दू बढ़ा मजी के एक साइज ऐए वाली है ना कोई और ऐसे एक मार्क लगा दिया A के लिए, ठीक है, मुझे नहीं पता A के इधर जाएगा, छलो, फिर है, A, D है, A, D तो भी नहीं निकाल सकते हैं, C, D है, 5 cm, D पड़ेगा तुमारा, A, B, C, D, D पड़ेगा इधर है, 5 cm है ना, चलो, एक मार्क लगा दो, D के लिए 5 cm पे है, है कहीं A आएगा, ठीक, अब तुमारे पास क्या गिवन है, A, C, गिवन है, 5 cm होगे, B, D है, 10 cm, ठीक, तो तुम क्या करोगे, B पे सेंटर रखो, और 10 cm का एक मार्क लगा दो, ऐसे, यह B पे रखा, क्योंके B, D, 10 cm है, देखो, यहां आ रहा है, ठीक है, तो this point is B, ठीक, इसको erase कर दो, इसलिए मैं कहरे हूँ, पेंसिल से बनाओ, बार-बार कहरे हूँ, ठीक है, अब D तो आगया, तुमारे पास है, इन दोनों को जॉइंग कर दो, अभी कहरे, A, D भी 6 cm है, ठीक है, 6 cm का एक रेडियस ले लो, सेंटर क्या रखो गया, D रखो गया, च्योंके D पोइं करो, चलो, बहुत नीट और ट्लीन डाइग्राम बनाना तुम लोग, तो क्योंके पैंसे कर रही हूं, ताकि तुम लोग पैंसे बिल्कुल नहीं बनाना, इसको जो इसके डाइग्राम से न दोनों को तुम जॉइंग करता हूँ, ठीक है, ठीक, इस अप्लीट च्योंके यह ए पार्ट, अब हम चलते हैं इसके डीपार्ट पे, बी में क्या गया गिवन है भाई एगी है, ठीक है, चलो पहले बना लेते है, ठीक है, बन गई एगी परफिया है ठीक है, ठीक है ठीक है, बन गई, उश्वकृत इस इस अधी थिस थिज कीया, था ठीक है,। एस यह थे ठीक है चलो अब B C है तुम्हारा 5.2 ठीक है उसके लिए क्या करना पड़ेगा तुम्हें compass लो 5.2 के लिए measure करो इसको है ना ठीक है मैंने ये scale से measure गलिया 5.2 B C है तुम्हारा 5.2 मैंने इसे C के लिए एक आख लगा दिया ठीक दीपे center रखा एक आख लगा दो 5.2 अब आजाओ तुम A D पर A D है 6.3 A to D है 6.3 है ना A D मतलब A से D पर आओ 6.3 ऐसे एक आर्क लगा दो ठीक है सही चलो एक पॉइंट की बस और जर्वत है पिर तो तुम्हारा पस एक तीसरा आ जाएगा A C is 6.8 तो हमें इसका मतलब 6.8 measure करो measure होगे 6.8 है ना A कितना है यह A C A 6.8 तो A पर रखो C की तरफ आजाओ होगे A C C point मिल गया ना तुम्हें अब चलो इन दोनों को join कर दो तुम ठीक है इन दोनों को dotted कर दो A से C तक dotted कर दो ठीक अब क्या करोगे अब तुम्हारे पस D चाहिए तुम्हें है ना B D है 7.2 तो ठीक है 7.2 है ना B पर रखो D आ जाएगा 7.2 ठीक 7.2 मैंने कंपस से मेशर करा बी इस सेंटर लिया आर्क लगा दिया डी पोइंट हे लिए ठीक इसको फॉर्म लाइन बना यहां से इन दोनों को भी जॉइन कर दो फॉर्म लाइन से ठीक है अब एक डॉटेट बना दो एक डाइगनल बीडी के लिए ठीक है समझ में आ रहा है ना इसका solution अराम से अब बाकी का CDE तुम लोग खुछ के करोगे चल ना ओ वील काम तु कुष्शेंट नामबर थ्री क्या है यहां ड़ो डॉप पैर लेलो ग्रैम में ऐसा होता है एक पैर लोग्रैम की प्रॉपटी होती कि उसके जो डाइगनल्स होते वो बाइसेक्ट होते मतला है अग यहां पर तीन संटी मेटर है तो यहां पर बीतीन स चलो इसमें एक साइड है B C देखो यह ऐसे बनेगा A B C D कुछ इस तरीके से बनेगा ठीक है अब यह कहते हैं B C गिवन है 5.6 डाइगनल A C है 6.2 तो ऐसा करते हैं डाइगनल पहले ले लेते हैं जरा साथ 6.2 है न तो मैं एक पूरा 6.2 का डाइगनल ले लेती हैं मैंने क्या करा हैं हाँ पर एक डाइगनल बना लिया A C यह पूरा है 6.2 सेंटीमीटर्स ठीक है क्लेर अब मैंने क्या करा 6.2 है न इसको मैंने बाइसे कर दिया 3.1 क्यूँक्य हमें क्या पता है कि जो पेरललोग्राम के जो दाइगनल्स होते हैं न वो बाइसे करते हैं एक दूसरे को ठीक तो यह वाला मैंने पॉइंट ऐसे करके ले लिया ठीक है सेंटर चलो अब यह क्या कह रहे हैं कि अंदर डाइगनल असी 6.2 और बीडी जो दूसरा डाइगनल है तो अब यह काम करो बी सी है 5.6 है ना तो सी से लो 5.6 मार्क करो 5.6 एक कैसे पढ़ेगा एबी सी डी ऐसे पढ़ेगा ना तो सी है तुमारा 5.6 ओ ओ यह लग रहा है मुझे कहीं पर है ना चलो बी सी तो आगया 5.6 एसी इतना आगया और बी डी है तुमारा 8 सेंटिमीटर्स है ना इसका मतलब 4 इधर और 4 इधर ठीक है अब देखो यह जो परलेलो ग्राम है A B C D तो तुमारा पास यह पॉइंट B तो तुम्हें मिल रहा है ना लेकिन अभी R के साथ भी है हमें फिक्स पॉइंट नहीं है ना तुमको यह पता है कि जो परलेलो ग्राम के जो डाइगनल्स होते हैं है ना वो क्या करते हैं दूसर कि BD तुमारे 8 cm है तो O से उपर B 4 cm जाएगा O से D वो भी 4 cm ही जाएगा तो मैं क्या कर सकती हूं यहाँ पर अपना सेंटर रखती हूं और 4 cm के लिए इसको मैं मार्क करती हूं ठीक है ओ पर सेंटर रखा 4 cm अभी रखो में देखो 4 cm मैंने से मैस्यों करा तो देखो यह एक नर्रुकों ठीक है यह पॉइंट डी कहीं इधर उदर आएगा ठीक है तो चलो यह तो तुमारा बी पॉइंट आ गया इन दोनों को तुम जॉइंग कर दो ठीक अब हमें पता है कि A C मिल गया हमारे पास BD है तुमारा 8 cm है ना तो तुम ने क्या करा B पे रखा 8 cm है ना तो तुम यह पॉरा इटी पड़ेगा इसी 6.2 BD है तुमारा तो यहां पर आपस A B आगे परलेल ग्राम के दोनों ऑपोसिट साइट जीक पर होती है ना तो तुम यह A B को ऐसे अपना कंपस रखे मेजर कर लो ठीक है साही वहीं तुम क्या करो सी पर रखो अपना यही वाला इसको चेंज नहीं करना सी पर रखो और एक आर्क लगा दो तो यह हमारे पास पॉइंट डी आगा देख रहे हो अच्छा नहीं सॉरी सॉरी A B C D हाँ ऐसी जाएगा ठीक है ऐसी ही जाएगा है ना यह आगे तुम्हारा पॉइंट D ठीक है आगे समझ में कैसे परलेलोग्राम कैसे कंस्ट्रक्ट करना है कर तो अब बस डाइगनल्स गिवन है दो चलो इन सब को जॉइन कर दो देखो बन गया तुम्हाए बस परलेलो परलेलोग्राम करते हैं को इसको सेंटर में आएगा को इस नामबर फोर पर ठीक है यह कहने कंस्ट्रक्टर रॉंबस इन विच डाइगनल्स और एट सेंटीमीटर अब देखो रॉंबस कैसे बनता है रॉंबस ऐसा होता है कुछ ठीक है रॉंबस ऐसा होता है इसकी यह देहनके है जैके रॉंबस और sabato toca的话 बना रहा हो झाए है इसकी आएगनल्स सेंटीमीटर अगल्स इसको बनता है यह डाव स्वक्तिक में का स्वक अ Yaznail भी CD तो जो एक डाइगनल है AC वो कितना है 6 cm ठीक है तो यह ले लो तुम this is point A this is point C एक डाइगनल बना दिये AC है 6 cm तो इसको 3 cm ले लो ठीक है 3 इधर 3 इधर ठीक अभी यह कहरें कि दूसरा डाइगनल है वो है 8 cm तो सपोस्ट करो तुम्हारा B to D 8 cm है ना तो मैंने यहाँ पर रखा 8 cm का मतलब कितना है कि 4 उपर 4 नीचे है ना इधर 4 फिर आगे सब समझने this is point B this is point D तो यह तुम्हारा रॉंबस बनगे इसको तुम जॉइन कर लो आगे समझ में easy है ना कि हमने डाइगनल से रॉंबस कैसे बनाया ठीक है अगर यह पैंसल से होता है तो मैं इससे रब कर देती तुम्हें और क्लियर हो जाता लेकिन मैं पैंस इसलिए बनाते हो ताकि आप लोग को ना visible रहे हर चीद अच्छे से ठीक है तो इस वी कुरिशन नामबर फॉर नाव मूवां तो कुरिशन नामबर फाइव क्लिशन नामबर फाइव में क्या करना है construct square इन विजट डाइगनल इस एक सेंटिमीटर है कि में स्कुएर का भी वही चीज होता है डाइगनल इसका मतलब क्या है कि तुम्हें ऐसा बनाना में एक एक यह एक तो डाइगनल दिसके जो डांट बीसित । इसके जो डाइगनल होते हैं वह भी एक दूसरे को करता है 90 डिगरी पर जाते हैं ठीक है तो हम क्या कर सकते हैं यह पर एक तुम पॉंट लो ठीक है a पॉंट यह ले लिया c है तुम्हारा डाइगनल जो सोरी क्या वनी चलो इस पॉइंट ठीक है तो यह मैंने क्या कर रहा एक पॉइंट ओ मार्क कर लिया यहां पर ठीक है तो एसी तुम्हारा है अब जो दूसरा डाइगनल आएगा तो तुम्हारा डाइगनल बनाई है तो तुम्हारा डाइगनल बन गया एट सेक्टिमीटर्स ठीक है अब सबको जोइंग कर दो तो तुम्हारे पास स्क्वेर आगया एबी सीडी ठीक है क्लेर सइए अब यह स्क्वेर आगे अब ऐसा हम उसको कभी ऐसा बनाई नहीं सकते नहीं तुम्हें अपने पेपर को अलकर से ऐसा कर दिया ठीक है ना तो यह तुम्हारे श्क्वेर यह अब हम्ञुप चलते है कृषिन नामबर 6 पे है कंस्ट्रक्ट रिक्टांगल विद एबी 4 cm ए 3 चलो टीक है चलो एबी बनाते हैम सबसे पहले हैं कितनी है 4 cm तो यहां पर रखा यह बनगी तुम्हारी AB line ठीक है AB 4 cm अब यह कह रहे हैं जो AC diagonal है वो तुम्हारा 5 cm है ना अब तुम्हें नहीं पता कि diagonal कहां जाएगा इसका है ना मैं क्या करूंगी 5 cm के लिए एक मैंने 55 के लिए मैंने एक दो एक यह ले लिया ठीक है Central A C के लिए एक मार्क कर दो ठीक है clear है चलो अब क्या करोगे what next यहां से हम अपना इसके जो दोनों diagonals होंगे वो equal होते हैं है ना ठीक है तुम अगर ऐसे करके अपना यह बनाते हो तो जो इसका यह प्रोटेक्टर लो जीरो पे रखो ए पे रखा मैने सेंटर और देखो 90 डिग्रीज है ना मैंने ऐसे करके दोनों को जोइन कर लिया यह तुम्हारा पॉइंट आगे A B C D यह पॉइंट आगे D ठीक है clear है ऐसी तुम अपना बी पे रखो तुमें 90 डिग्री का अंगल चाहिए क्योंकि हमें पता है यह तुम्हारा पास आगे A B C D इसके तुम यह डाइग्नल्स ले लो इसको डॉटेट से शोव कर दो डाइग्नल्स को ठीक है वीडियो पसंद आईए तो चानल को सब्सक्राइब करो शेर करो थैंक्यू फू वाचिंग ब्रेनो सल्यूशन